हेलो दोस्तों, मैं पूनम आप सभी का Crave Kitchen में स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा chocolate cake है वो हमने बचे हुए गूंदे आटे से बनाया है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको इस cake की एक हेल्दी वर्जन बनाने की टिप दूंगी। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हमारे आज की Ingredients हैं, यहाँ मैंने आधा कप आटा लिया है। ये गूंदा हुआ आटा है, देखिए आप देख सकते हो, जिससे हम रोटी बनाते हैं ये वो आटा है। तो ये आधा कप लिया है मैंने। इसी के साथ मैंने आधा कप दूध लिया है। यहाँ मैंने 12 बिस्किट ली है ग्लूकोज के। यहाँ मैंने 6 बड़ी चम्मच शक्कर की ली है, ये पीसी हुई है। 2 बड़े चम्मच मैंने Cocoa powder लिया है। 3 बड़े चम्मच मैंने यहाँ Unflavoried oil लिया है। उसी के साथ यहाँ मैंने कुछ काजू को ऐसे बारीक टुकड़ों में काट लिया है। 1 चम्मच हमने Vinegar की ली है। 1 चम्मच है Vanilla essence. 1/4 teaspoon हमने लिया है baking soda, 1/2 teaspoon baking powder और यहाँ कुछ choco chips लिए हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हो, नहीं तो इसके बगैर भी cake हमारा बहुत अच्छा बनेगा। तो फ्रेंड्स, cake का बैटर बनाने से पहले हम जो है अपना कढ़ाई को है गरम कर लेते हैं, प्री हीट कर लेते हैं इसे। तो मैंने गैस चालू कर दी है और इस कढ़ाई के अंदर मैं इस तरह से एक रिंग रख रही हूँ। आपके पास स्टैंड है तो आप स्टैंड रख सकते हो, और या स्टैंड भी नहीं है तो आप कोई कटोरी को उल्टा रख सकते हो। और इसके ऊपर फिर हम एक प्लेट रख देंगे इस तरह से, और इसे अब हम ढक देंगे किसी भी बर्तन से ताकि इसमें से हवा नहीं निकल सके। और इसे हम स्लो गैस पे प्रीहीट करेंगे 10 मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जो बिस्किट है इनके टुकड़े कर लेंगे और इसके mixer jar में डाल लेंगे। मेरा mixer jar ऐसे वाइट दिख रहा है क्योंकि मैंने इसमें शक्कर अभी पीसी थी। तो इसमें हम बिस्किट के टुकड़े डाल के इसको हम बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ हमने बिस्किट्स को एकदम बारीक पीस लिया है। इसे मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ और फिर इसी जार में हम अपना cake का बैटर जो है वो बनाने वाले हैं। तो मैं सारा बिस्किट निकाल लेती हूँ इसमें, और इसमें अब हम अपना cake का बैटर बनाएंगे। तो cake का बैटर बनाने से पहले हम इस तरह से ग्लास में आज cake बनाने वाले हैं, तो इन्हें हम ऑयल के साथ अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं ताकि जब हम इसमें से cake बाहर निकालें तो वो आसानी से बाहर आ जाए। तो मैं दोनों ग्लासेस को इसी तरह से ग्रीस कर लेती हूँ। तो सबसे पहले हमने जो ये आटा लिया है इसके हम छोटे छोटे इस तरह से टुकड़े करके mixer jar में डाल लेंगे। सारे आटे के हम ऐसे टुकड़े बना लेते हैं। तो इस तरह से मैंने सारे आटे के टुकड़े बना लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसी जार में हम बाकी के Ingredients इसमें ऐड करते हैं। हम इसमें डालते हैं Cocoa powder, इसी के साथ ये पीसी हुई शक्कर सारी डाल देते हैं।
थोड़ा सा दूध डालते हैं, आधा डालेंगे, एक बार घुमा के फिर से हम बाकी का आधा इसमें डालेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऑयल भी डाल देते हैं और ये सारी चीज़ें डाल के एक बार हम इसे अच्छे से फेंट लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सारी चीज़ों को एक बार mixer में घुमाने से ये बैटर ऐसे हुआ है। इसमें मैं अब डाल दूंगी बाकी का जो हमने आधा दूध रखा था वो भी इसमें ऐड कर देती हूँ और इसे फिर से एक बार mixer में लगा के चला लेते हैं। तो इसे मैंने एक बार फिर से mixer में चला लिया था। उसके बाद इसकी कंसिस्टेंसी जो है ऐसी हो गई है, आप देख सकते हो। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है mixer में ताकि इसमें कोई भी लम्प्स ना रह जाए। तो अब इसमें हम इसे एक मैं पॉट में निकाल लेती हूँ और फिर बाकी के Ingredients इसमें ऐड करूंगी। तो फ्रेंड्स, हमारा बैटर इस तरह से दिख रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बिस्किट का चूरा जो हमने mixer में पीस लिया था। तो इसे मैं कर लेती हूँ अच्छे से मिक्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमारा जो बैटर है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप चाहो तो बिस्किट्स को mixer में जो हमने पहला बैटर पीसा था उसी के साथ पीस सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, cake का टेस्ट वैसा ही रहने वाला है। तो इसमें अब हम डाल रहे हैं Vanilla essence, इसे भी मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, इसे मिक्स कर लेते हैं। इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा जो है वही हमारा राइजिंग एजेंट है, तो उसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि वो पूरे बैटर में अच्छे से फैल जाए। तो नॉर्मली हम जब cake बनाते हैं तो हम ड्राई Ingredients में उसे छान लेते हैं। इस बार हमने गूंदे हुए आटे से cake बनाया है तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब इसमें मैं डालूंगी चोको चिप्स और ये काजू के टुकड़े, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और फाइनली लास्ट में इसमें अब हम डालने वाले हैं विनेगर। ये eggless cake है इसलिए इसमें विनेगर या कर्ड या ऐसे कुछ भी हमें डालना पड़ता है जिसके वजह से cake जो है फूल के बनता है। विनेगर डाल दिया है, इसे मिक्स कर लेते हैं और हमारा जो cake डो है बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड्स, इस cake के बैटर को अब हम ग्लासेस में फिल कर लेते हैं बेक करने के लिए। हमारी कढ़ाई जो है वो भी प्री हीट हो चुकी है, तो इसे आपने हाफ भरना है, पूरा ऊपर तक हमने इसे नहीं भरना है, नहीं तो cake जो है वो बाहर आ जाएगा। तो आधे से थोड़ा सा ऊपर मैं इसमें डाल रही हूँ।
देखिए, जो साइड में लग जाए उसको साफ कर दीजिए और इस तरह से मैंने इसमें भर दिया है। तो बाकी के ग्लासेस में भी मैं इस तरह से भर लेती हूँ और फिर इसे हम बेक करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने ग्लासेस में भर लिया है इस तरह बैटर जो मैंने पूरा ऊपर तक नहीं भरा है और मेरा बैटर बच गया था तो मैंने इस तरह से पेपर ग्लास में भी इसे भर लिया है। तो आप पेपर ग्लास में भी इसे बना सकते हो। पेपर ग्लास को भी मैंने थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर लिया था। तो अब इन्हें हम रखते हैं कढ़ाई में बेक होने के लिए। तो अब ये ग्लासेस को मैं इस तरह से कढ़ाई में रख देती हूँ और इसे हमने स्लो गैस पे ही बनाना है। स्लो गैस पे इसे 30 to 35 minutes तक हम बनाएंगे और आपने इसे 25 मिनट्स तक खोलना नहीं है। तो इसे मैं ढक देती हूँ अच्छे से और ढक के हम इसे 25 मिनट्स तक तो हम इसे बिल्कुल नहीं खोलेंगे। 25 मिनट्स बाद हम इसे चेक करेंगे और इसे बनने के लिए 30 to 35 minutes लग जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे रखे हुए मुझे अब हो गए हैं 35 मिनट्स। 30 मिनट्स के बाद मैंने इसे एक बार चेक कर लिया था। तो इसे अब मैं बंद कर देती हूँ और इसे अब हम खोल के देखते हैं कि हमारा जो cake है वो कैसे बना है। तो आप देख सकते हो हमारे cake जो हैं एकदम फूल के तैयार हैं। तो इसे अब मैं कढ़ाई में से बाहर निकाल लेती हूँ और थोड़ा ठंडा करके फिर इसे हम डीमोल्ड करेंगे। तो cake को मैंने डीमोल्ड कर लिया है। हमारा cake बहुत अच्छे से बेक हुआ है, ये बहुत ही स्पॉन्जी बना है और हमारे सारे जो हैं ग्लासेस में से मैंने निकाल लिया है। तो इसके मैं आपको पीसेस करके अब बताऊंगी। और मैं आपको एक और बात बताना चाहती हूँ फ्रेंड्स, इसी तरह से जैसे मैंने ये cake बनाया है आटे का, उसी तरह से गूंदे हुए आटे का मैंने एक और cake बनाया है। उसमें मैंने बिस्किट नहीं डाले थे। मेरे बेटे को ज़रा थोड़ा हेल्थ कॉन्शियस है वो, तो उसे मीठा कम पसंद है, तो मैंने उसमें बिस्किट्स ना डाल के ये वाला cake बनाया है। तो ये भी उतना ही अच्छा बना है। तो फ्रेंड्स, आपको भी अगर आपके घर में कोई ऐसा नहीं खाना चाहता है ज़्यादा शक्कर, तो आप इस तरह से बिस्किट्स को स्किप करके भी बना सकते हो। तो इसके अब मैं स्लाइसेस करके आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अपने cake की प्लेटिंग कर ली है। मैं आपको पास में से दिखाना चाहूँगी कि इसके अंदर जो हमने चोको चिप्स डाले हैं वो मेल्ट हो चुके हैं बनते हुए, और इसके वजह से हमारा जो cake है वो और भी ज़्यादा टेस्टी बन गया है। और सबसे बड़ी बात है कि इसे हमने mixer में बनाया है और गूंदे हुए आटे से बनाया है। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और नई रेसिपीज़ के लिए।